साफ दिखने पर मिलते हैं यह पाच संकेत, जानिए आपके लिए शुब या शुब साफों से जुड़े कुछ संकेत बेहद एहम होते हैं, फिर चाहे ये संकेत सपने में मिले या हकीकत में इनका संबंध आपके भागय तक पर पढ़ता है, हिंदु धन में साफ को देपता का दर्जा दिया गया है इतना ही नहीं नागू की विधी विधान से कूजा करने के लिए नागपंचमी का पर्व भी मनाया जाता है भगवान शिब ने तो नाग को अपने गले में धारन किया है देश में कई नाग मंदिर है, लेकिन इसके साथ ही साफों से जुरे कई शगून अप्शगून भी प्रचलित है आज हम साफों से मिलने वाले ऐसे ही शुबशुक संकेतों के बारे में जानेगे तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं संकेत नमबर एक, सफेद साफ सफेद सर्फ हकीकत में दिखे या सपने में इसे बेहद ही शुब माना गया है सवभागय शाली लोगों को ही ऐसे नाग के दर्शन होते है सफेद नाग का दिखना जीवन में अपार धन वैभव के मिलने का संकेत है इसके अलावा यह बड़ी सफलता मिलने का भी इशारा है ऐसी घटना सोई किसमत जगा देती है किसी मंदिर में साफ का दिखना भी बहुत शुब होता है इसका मतलब है कि आपकी कोई बड़ी मनुकामना पूरी होने वाली है संकेत नमबर दो शिवलेक पर साफ वही शिवलिंग पर साफ लिपता हुआ देखना बहुत ही शुब और मंगलकारी है नाग के अपने इश्ट शिव से मिलन का यहाद भुद द्रिश्य देखने का मतलब है कि आप पर भगवान शिव की अपार प्रिपा होने वाली है ऐसा सपना भी बहुत शुब माना गया है संकेत नमबर तीन अगर बाई और से रास्ता काटे साफ यदि साफ बाई और से आकर रास्ता काट दे तो यह नुकसान का संकेत है ऐसा होने पर व्यक्ति को साफधानी से काम लेना चाहिए अगर आपके आगे से अगर साफ गुजर जाय तो यह शुब माना जाता है संकेत नमबर चार अगर दाई और से रास्ता काते सांप, वहीं सांप का आपके दाई और से आकर रास्ता कातना बहुत शुब होता है। यह सफलता मिलने का संकेत है। अगर आप अच्छे काम के लिए जा रहे हैं तो आपके लिए यह शुब संकेत है। संकेत नमबर पाँच अगर पेर पर चरता दिखे सांप इसी तरह सांप को पेर पर चरते हुए देखने का मतलब है कि आपके साथ कुछ अच्छा होने वाला है धन लाब होने की भी प्रबल संभावना होती है ये दर्शानता है कि आपको धन लाब होने वाला है तो दोस्तों आपने जाने साफ दिखने पर मिलने वाले 5 संकेत हमारी यह वीडियो कैसी लगी हमें कॉमेंट में अपने सुझाव दे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले धन्यवाद